इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Embeta XR बारह दशमलव पाँच टैबलेट बीटा ब्लॉकर्स नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। इसका उपयोग उच्च रक्तचाप यानी कि उच्च रक्तचाप, एंजाइना यानी कि दिल से संबंधित सीने में दर्द और अनियमित हृदय ताल यानी कि अतालता के इलाज के लिए किया जाता है। यह माइग्रेन, भविष्य में होने वाले दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में भी मदद करता है। Embeta XR बारह दशमलव पाँच टैबलेट अकेले या अन्य दवाओं के साथ मिलकर निर्धारित किया जा सकता है। खुराक और आवृत्ति इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और आपकी स्थिति की गंभीरता क्या है। इसे खाली पेट या भोजन के साथ लिया जा सकता है, लेकिन अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे रोजाना एक ही समय पर नियमित रूप से लें। इस दवा का पूर्ण लाभ प्राप्त करने में आपको कई सप्ताह लग सकते हैं और आपको इसे जीवन भर लेने की आवश्यकता हो सकती है। हालांकि यह महत्वपूर्ण है कि आप इसे लेना जारी रखें, भले ही आप अच्छा महसूस करें। उच्च रक्तचाप वाले अधिकांश लोगों में लक्षण नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। Embeta XR बारह दशमलव पाँच टैबलेट का मुख्य दुष्प्रभाव थकान, सिरदर्द, धीमी हृदय गति, चक्कर आना और जी मिचलाना है। ये आमतौर पर हल्के और अल्पकालिक होते हैं। यह कुछ लोगों में सांस की तकलीफ या निम्न रक्तचाप का कारण भी हो सकता है। साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर शायद कम खुराक पर दवा शुरू करेगा और धीरे-धीरे इसे बढ़ा देगा। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर की कोई समस्या है। यह उन लोगों के लिए भी उपयुक्त नहीं हो सकता है जिनकी हृदय गति धीमी है, परिसंचरण की गंभीर समस्याएं हैं, हृदय की गंभीर विफलता है या निम्न रक्तचाप है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। यह पता लगाने के लिए कि क्या यह दवा आपके उपयोग के लिए उपयुक्त है, आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, आपको नियमित रूप से अपने रक्तचाप की जांच करवानी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इससे कुछ दुष्प्रभाव बढ़ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।